SCVMA Solution, Chapter 15, Wave Motion, Question No. 12 Figure shows a plot of transverse displacement of particle of string 80 is equal to 0 through which a traveling wedge is passing positive x direction the wave speed is 20 cm per second find the amplitude, the wavelength, the wave number and the frequency of wave ok तो अपने को के देखा है एक तो speed दे रखा है और एक wave दे रखा है जो positive x direction में जा रही है और wave का इस तरह से अपने को graph दे रखा है ok तो यहां से first पूचे आपने को amplitude क्या होगा तो देखो amplitude क्या है यह show करेगा आपका amplitude y direction में particle motion कर रहा है particle y direction में motion कर रहा है और wave x direction में motion कर रहा है wave का direction इधार है और particle का direction इधार है तो particle यह अपना mean position है और particle का maximum कहां पर जा रहा है, 1 mm, यह अपना mm है, तो particle का maximum displacement कितना है, 1 mm, और निचे भी कितना है, 1 mm, तो amplitude कितना आ जाएगा, 1 mm, ठीक है, maximum displacement of particle from main position, क्या होगा, 1 mm, ओके, next क्या पोचा है अपने को, यह अपना A part कहां था है, B part में क्या पोचा है, the wavelength, wavelength पोचा है, तो wavelength क्या होगा, यहां से यहां तक, यह एक cycle complete होता है, तो यह अपना wavelength, यह फिर मैं यहां से लिख बोलू, तो यहां तक, यह मेरा cycle complete होता है, तो यह मेरा wavelength होगा, यहां से यहां तक wavelength होगा, तो 2 cm से 6 cm, तो 6-2 कितना हो जाएगा, wavelength होगा, 6-2, कितना हो जाए सेंटिमेटर यहां से यहां तक आपका क्या है यह यह वन वेवलेंध है ठीक है 4 सेंटिमेटर वेवलेंध होगा सी पार्ट में क्या पूछ रखा है द वेव नंबर वेव नंबर यानि के कितना 2 पाय अपन लेंडा 2 इंटो 3.14 अपन 4 कुतना आ जाएगा यह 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 जाएगा 3.14 by Morgen या या नी यह वन पॉइंट एलारॉंट 6 लिख सकतَ है 1.6 एंप्रोट्स लिख सकते है वन पॉइंट 6 हा जाएगा सेंटीमीटर इन्वर्स ठीक है देचे अपना सेंटीमेटर में तो सेंटीमेटर इन्वर्स लिख लेता है है time period कैसे नहीं करेंगे T is equal to wavelength by speed कर सकते क्योंकि speed is equal to distance upon time तो time is equal to क्या है distance upon speed तो distance यानि wavelength कितना है 4 cm और speed कितना है 20 तो यह कितना आ जागा 1 by 5 1 by 5 क्या आजागा time आजागा time के वाज़ी भी output करो 1 upon 1 by 5 यानि 5 hertz frequency कितना आजागी 5 hertz